कल जो न तुझसे मिला मैं होता, फिर न बिछड़ने की बात ये होती। तो इस गाने में हम लोग फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन रिएक्शन को कंप्लीट कर चुके हैं। अगर आप अब तक उस वीडियो को नहीं देखें तो आई बटन में उसका लिंक दिया हुआ है, उसे देख लीजिए। और आज का टॉपिक है हमारा राइमर टीमन रिएक्शन पे। इसको कंप्लीट करेंगे एक सॉन्ग के साथ। तो वो सॉन्ग का बोल क्या है, जरा गौर से सुनिए। तो वो सॉन्ग है, मर जाऊंगा फिर भी ना देखूंगा मुड़कर, मर जाऊंगा फिर भी ना देखूंगा मुड़कर, तेरा शहर तेरा शहर। जहां सॉन्ग में फिर का मतलब होगा फिनोल एंड ना का मतलब होगा N A O H, N A का मतलब होगा N A O H और कर का मतलब होगा क्लोरोफॉर्म। जहां फिर का मतलब होगा फिनोल, ना का मतलब होगा N A O H and कर का मतलब होगा क्लोरोफॉर्म। तो जब फिनोल को क्लोरोफॉर्म जब फिनोल को chloroform and N A O H के साथ रिएक्शन कराते हैं, जब फिनोल को क्लोरोफॉर्म एंड N A O H के साथ रिएक्शन कराते हैं, तब यहाँ से N A C L बाहर निकल जाता है, क्लोरोफॉर्म का क्लोरीन एंड सोडियम हाइड्रोक्साइड का सोडियम N A C L बनकर बाहर निकल जाता है। फिर देखिए यहाँ का Cl यहाँ का Na, N A C L बनके बाहर निकल जाता है और ये हाइड्रोजन इस O H के पास आके वाटर बनाते हैं। क्या बनाते हैं? वाटर बनाते हैं। इस हाइड्रोजन इस O H के पास आके वाटर बनाते हैं। अगेन ये हाइड्रोजन इस O H के पास आके दो वाटर बनाते हैं। तब देखिए फिनोल का हाइड्रोजन का जो जगह था वो खाली हो जाता है। क्यों खाली हो जाता है? क्योंकि ये हाइड्रोजन O H के पास जाके वाटर बना लेते हैं, तब इसका जगह खाली हो जाता है और यहाँ पे कार्बन और हाइड्रोक्साइड ये दोनों का जगह खाली रहता है, तो ये दोनों इस हाइड्रोजन के जगह पे आ जाते हैं। तो ये फिनोल इसके हाइड्रोजन की जगह पे C O H आ जाते हैं और सेलिसल सेलिसल डिहाइड बनाते हैं। क्या बनाते हैं? सेलिसल डिहाइड बनाते हैं। और इसी रिएक्शन का नाम है राइमर टीमन रिएक्शन। और इस रिएक्शन में जब फिनोल को chloroform and N A O H के साथ रिएक्शन करवाते हैं तब सेलिसल्डिहाइड बनता है और इसी रिएक्शन का नाम है राइमर टीमन रिएक्शन। और इसका ट्रिक्स है, मर जाऊंगा फिर भी न देखूंगा मुड़कर तेरा शहर तेरा शहर। तो ये ट्रिक्स आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट में बताइए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Till then thank you, bye bye.